हेलो बच्चों, let's read the question. The question says in a clockwise system, option A j cap cross k cap is equals to i cap, option B i cap cross k cap is equals to 0, option C j cap cross j cap is equals to 1 and option D k cap cross i cap is equals to 1। ठीक है बच्चों, सो इस क्वेश्चन के अंदर हमें क्या दे रखा है कि clockwise system के अंदर तीनों वेक्टर्स को अगर हम मल्टीप्लाई करें, क्रॉस प्रोडक्ट लें तो उनका क्या आएगा। तो सबसे पहले आई कैप क्या होता है, यूनिट वेक्टर होता है एक्स एक्सिस की डायरेक्शन के अंदर। वाई एक्सिस की डायरेक्शन के अंदर जो यूनिट वेक्टर होता है उसको हम जे कैप से लिखते हैं और जेड एक्सिस की तरफ जो यूनिट वेक्टर होता है उसको हम के कैप से लिखते हैं। ठीक है बच्चों, करने के लिए हमारा जो की कंसेप्ट हो जाएगा, सो की कंसेप्ट। अब की कंसेप्ट के अंदर हम क्या मानेंगे कि हमें clockwise system के बारे में बात करनी है। सो clockwise system के लिए हमारा क्या हो जाएगा, इधर आई कैप हो गया और फिर clockwise डायरेक्शन के अंदर इधर यहाँ हमारा क्या हो जाएगा, जे कैप हो जाएगा, ये clockwise डायरेक्शन। फिर यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, के कैप हो जाएगा, ये हो गया हमारा के कैप। तो ये हमने क्या कर लिया, clockwise डायरेक्शन के लिए ड्रॉ कर लिया। अब इसके थ्रू जो हमारे आएंगे फॉर्मूलाज वो क्या हो जाएंगे, सबसे पहला फर्स्ट फॉर्मूला क्या आ जाएगा, I cap cross J cap, I cap cross J cap is equals to हमारा क्या होगा, के कैप। तो आई कैप से जे कैप की तरफ जाओगे तो हमारा जो रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, के कैप। और जे कैप से आई कैप की तरफ अगर हम उल्टी डायरेक्शन के अंदर जाएंगे तो माइनस के कैप हमारा रिजल्ट हो जाएगा। इसी तरह से आगे अगर हम देखें तो क्या आएगा रिजल्ट हमारा, J cap cross K cap. J cap को के कैप से अगर क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे तो हमारा जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, आई कैप आएगा। और थर्ड नंबर हमारा जो रिजल्ट आ जाएगा वो क्या आ जाएगा कि अगर हम के कैप क्रॉस आई कैप करेंगे, के कैप क्रॉस आई कैप, तो उस कंडीशन में जो रिजल्ट आ जाएगा वो हमारा क्या आ जाएगा कि जे कैप हमारा रिजल्ट आ जाएगा। सो, इसी तरह से हम इसको फॉलो करेंगे। तो फर्स्ट ऑप्शन हमें क्या दे रखा है, J cap cross K cap. तो J cap cross K cap हमारा क्या है, I cap. So option A हमारा क्या हो गया, करेक्ट हो गया। सेकंड क्या दे रखा, I cap cross K cap. तो आई कैप से के कैप की तरफ जाएंगे तो हमारी क्या हो रही है कि ऑपोजिट एंटी clockwise डायरेक्शन है, तो जो हमारा रिजल्ट होगा वो हमारा क्या होना चाहिए, यहाँ पे माइनस का जे कैप होना चाहिए, जबकि हमें क्या दे रखा है जीरो। सो ऑप्शन बी क्या हो गया, इनकरेक्ट। ऑप्शन सी के अंदर क्या दे रखा है, J cap cross J cap. अब जे कैप इस डायरेक्शन के अंदर है और इसी डायरेक्शन के अंदर हम देखें तो यहाँ पे क्रॉस प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है, साइन थीटा। तो यहाँ पे जे कैप और जे कैप के बीच में जो एंगल हो जाएगा वो हमारा क्या हो जाएगा, साइन जीरो डिग्री हो जाएगा। साइन जीरो डिग्री की वैल्यू हमारी कितनी होनी चाहिए, जीरो, जबकि यहाँ पे क्या गिवन है वन। सो ऑप्शन सी भी हमारा क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया। अब फोर्थ नंबर हमें क्या दे रखा है, K cap cross I cap, K cap cross I cap. तो इससे हमारे पास में क्या आना चाहिए, जे कैप आना चाहिए, जबकि यहाँ पे हमें क्या दे रखा है, वन दे रखा है। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा, J cap. So option D हमारा इनकरेक्ट हो गया। तो option only option A is the correct answer of this question. I hope you understood it well. Best of luck, thank you.